हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope बहुत ज़्यादा बढ़िया होंगे। तो आज मैं फिर आ गई हूँ बहुत ही मज़ेदार सी बंगाली Recipe लेके। वो है प्याजे दाल, यानी कि प्याज का दाल, फूल गोभी भाजा यानी कि फूल गोभी फ्राई, और आलू भाजा यानी कि आलू फ्राई। तो ये बहुत ही सादा Recipe है। गर्मियों में जब कुछ हैवी खाने का मन ना करे ना, तो आप इस टाइप से ये Recipe बना के ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, खाने में बहुत अच्छा लगेगा। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की Recipe. तो प्याज का दाल बनाने के लिए मैंने इधर ले लिया है एक कटोरी मसूर का दाल और दो प्याज। प्याज मेरे थोड़े छोटे हैं इसलिए मैंने दो लिया है। अगर प्याज आपका बड़ा होगा तो आप एक ही लीजिएगा, और क्वांटिटी जिस हिसाब से दाल की उस हिसाब से आप सारी चीज़ें यूज़ करिएगा। तो अब ना मैंने दाल को धो के उसमें एक कप जितना पानी डाल के उसे कुकर में डाल दिया है। अब मैं क्या करूँगी ना, इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा हल्दी पाउडर। आपको जितना हल्दी पसंद है अपने दाल में उतना डालिएगा, ज़्यादा मत डाल दीजिएगा क्योंकि फिर दाल में से हल्दी की स्मेल आने लगेगी। मैं इसमें डाल दूँगी अपने स्वाद अनुसार नमक। उसके बाद ना इसका ढक्कन बंद करके मैं इसे एक सीटी लगने तक पकाऊंगी। अब दाल की क्वालिटी के ऊपर मैटर करता है, अगर दाल अच्छा होगा तो वो एक सीटी में पक जाएगा, अगर अच्छा नहीं होगा तो वो नहीं पकेगा। तो आपको अपनी दाल के हिसाब से देख लेना है कि वो कितने सीटी में पकने वाला है। तो अब ना दाल ना एक सीटी में अच्छे से पक गया, मैंने इसे ज़्यादा गलाया भी नहीं, ज़्यादा खड़ा खड़ा भी नहीं रखा। तो अब ना दाल को छौंक लगाने के लिए मैंने कढ़ाई पे डाल दिया वन टेबल स्पून सरसों का तेल। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद मैंने उसमें डाल दिया दो सूखे लाल मिर्च तोड़कर। आपको मिर्ची जिस हिसाब से पसंद है ना आप उसी हिसाब से डालिएगा। उसके बाद ना मिर्ची जब थोड़ा फ्राई हो गया, मैंने उसमें डाल दिया पाँच फोड़न। तो पाँच फोड़न को थोड़ा सा फ्राई होने के बाद मैंने उसमें डाल दिया प्याज। प्याज को मैंने थोड़ा बड़ा बड़ा काटा है। तो हमें ना प्याज को ज़्यादा फ्राई भी नहीं करना, हमें ना उसे बस नॉर्मल फ्राई करना है, बस उसका कच्चापन दूर हो जाए और वो थोड़ा सा हल्का ब्राउन कलर में हो जाए। तो गाइस ये देखो प्याज का ना कच्चापन दूर हो गया और इसमें ना एक हल्का ब्राउन कलर आ गया है। बस यहीं तक, इसके आगे हम इसे और फ्राई नहीं करेंगे। और बस अब हम इसमें जो हमने दाल को उबाल के रखा था ना उसको डाल देंगे। तो अब ना मैं दाल को तब तक पकाऊंगी जब तक कि इसमें एक उबाल ना आ जाए। और उसके साथ मैं डाल दे रही हूँ इसमें एक साबुत हरी मिर्च। मिर्ची आपको जिस हिसाब से पसंद है आप उस हिसाब से डाल दीजिएगा। तो बस दाल में अच्छा खासा उबाल आने लग गया है। दाल को हम इससे ज़्यादा और नहीं पकाएंगे। तो अब हम इसके साथ खाने के लिए ना भाजी बना लेते हैं। तो अब ना आलू और गोभी को फ्राई करने से पहले मैं डाल दूँगी इसमें स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर। हल्दी ज़्यादा मत डाल दीजिएगा क्योंकि हल्दी की ना फिर स्मेल आने लग जाएगी। अब ना मैं हल्दी और नमक को गोभी और आलू के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी, ठीक है, जिससे कहीं पे भी नमक की कमी महसूस ना हो। तो अब ना आलू और गोभी को फ्राई करने के लिए मैंने डाल दिया कढ़ाई पे वन टेबल स्पून के करीब रिफाइंड ऑयल। अब मैं ऑयल को अच्छी तरीके से गर्म करूँगी। तेल को अच्छे से गर्म करने के बाद मैंने आलू और गोभी को दोनों को एक साथ डाल दिया ऑयल में।
और मैं इन्हें ना ज़्यादा क्रिस्पी करके फ्राई नहीं करूँगी, बस इतना फ्राई करूँगी जितना कि ये थोड़ा पक जाए, जिससे खाने लायक हो जाए, है ना। तो मेन मुद्दे की बात ये है कि जिससे ये थोड़ा पक जाए और थोड़ा सॉफ्ट हो जाए, जिससे खाने लायक हो जाए ये, तो मैं उतने देर ही इसे पकाने वाली हूँ। ये देखिए मैंने टोटल पाँच मिनट तक पकाया मीडियम फ्लेम पे, तो ये अच्छे से पक गया है, ज़्यादा क्रिस्पी नहीं करा मैंने इसे, ठीक है। तो ये देखिए गोभी और आलू को ना मैंने अच्छी तरीके से पका लिया है और मैंने इसे ज़्यादा क्रिस्पी करा नहीं, जैसे कि मैं बार बार कह रही हूँ। सो गाइस रेडी हमारी आज की Recipe, बहुत ही ज़्यादा सिंपल और सादा Recipe. गर्मियों में इस टाइप की Recipe खाने में बहुत अच्छी लगती है, एक बार ज़रूर ट्राई करना। और अगर आपको Recipe अच्छी लगी तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इसी टाइप की Recipe मैं डेली अपलोड करती हूँ। और Recipe के नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, जिससे वो भी Recipe ज़रूर ट्राई कर सके। और मैं फिर मिलूँगी आपको एक नई Recipe के साथ, तब तक के लिए बाय।